हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बाबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Magnet Brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा सातवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। मतलब यह कि आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं करना है। सभी वीडियोस मिलेंगे आपको बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। तो चलिए बात करते हैं कि इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं खनिज संसाधन के बारे में। हमारा जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 7 है class 12 geography का, जिसका नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। परिचय हमने देख लिया है, इस पार्ट में हम खनिज संसाधन देखेंगे और अगले पार्ट में हम ऊर्जा संसाधन देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं खनिज संसाधन। आपने चूंकि अगर आप नाइन टेंथ तो पढ़ा ही होगा, ऐसा तो होगा नहीं, नहीं पढ़ा, वहां पर भी आपने पढ़ा होगा। वहां पर थोड़ी सा और सिंपल वे में है, आपने देखा होगा कि कैसे खनिज क्या है, खनिज कहां से निकालते हैं, माइनिंग क्या है, टाइप ऑफ मिनरल्स क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ मिनरल्स क्या है। तो अगर आपको किसी प्रकार के उस टाइप से और बेसिक चाहिए तो आप क्लास टेंथ के क्लास टेंथ में जा सकते हैं, वहां के चैप्टर्स आप देख सकते हैं। तो बात करते हैं कि खनिज संसाधन, Mineral Resources. तो आप देखेंगे प्राकृतिक संसाधनों में खनिज संसाधन जो है वो अपने आप में इंपॉर्टेंस रखते हैं। इंपॉर्टेंस क्यों रखते हैं? क्योंकि खनिजों की वैल्यू होती है अपने आप में, वो कीमती होते हैं। कोई कोई खनिज तो बेशकीमती होता है, उसकी कीमत का भी अंदाजा आप नहीं लगा सकते। इन खनिजों से कई प्रकार की इंडस्ट्रीज चलती हैं, कई प्रकार की इंडस्ट्रीज के लिए रॉ मटेरियल का काम करते हैं। इन खनिजों से कई प्रकार का ईंधन निकलता है जो आगे जाकर हमें फ्यूल, मतलब रॉ फ्यूल निकलता है जो आगे जाकर हमारे लिए किसी प्रकार के फ्यूल का काम करता है। अगर मानव सभ्यता के विकास में खनिजों की योगदान के बारे में बात करें तो आप पाएंगे कि इनका योगदान बहुत महत्वपूर्ण रहा है। कैसे रहा है? अगर अगर हम इंसान के इंसान के बारे में देख लें कि उसने कैसे कैसे इन खनिजों का उपयोग किया है, तो आप देखें मानव विकास की प्रारंभिक अवस्था में जब अज्ञानी था, जब उसको ज्ञान नहीं था, तो पत्थरों के अस्त्र शस्त्र बनाता था। उस समय इसे क्या कहते थे? पाषाण काल कहते थे। चलिए देख लेते हैं कि अपन क्या देखें, यहां पर इंसान के बारे में देखने वाले हैं, मानव के बारे में देखने वाले हैं। तो मानव क्या है कि दो प्रकार से मानव आपको देखने को मिला है, एक आदि मानव और एक आदि मानव और एक मिला है आधुनिक मानव, है ना। ये दो मानव की हम बात करते हैं। अगर आप आदि मानव टाइम पर भी अगर हम बात करें यहां पर, तो यहां पर आप देखेंगे आदि मानव टाइम पर पत्थर का उपयोग किया जाता था हथियारों में, क्योंकि इनको पता नहीं था। पत्थर का उपयोग करते थे और ये लोग जो थे वो कैसे थे? घुमंतु हुआ करते थे, घुमंतु हुआ करते थे, घूम घूम कर अपना करते रहते थे। पत्थर के औजार बना लिए कुछ इस तरीके से, आप देखें ऐसे इनने कुछ बना लिया है ना, और इससे शिकार कर लिया, ऐसे कुछ। अगर आप यहां स्लाइड पर देख पा रहे हो तो ये पत्थर के औजार जो हैं इनका वो उपयोग किया करते थे। तो ये पत्थर के औजार जिस जिस काल में उपयोग करते गए तो उस पूरे काल को क्या कह दिया गया? पाषाण काल कह दिया गया। आधुनिक काल में आप देखें तो पत्थर से ये लोग निकल कर आए, इनके द्वारा तांबे का उपयोग किया गया, तांबे के बाद कांसे का उपयोग किया गया, कांसे के बाद फिर इनने लोहे का उपयोग किया। इसके पहले इनने सेल खड़ी का उपयोग किया, यह भी खनिज ही है, सेल खड़ी का उपयोग किया। और अब आप देख पाए सोना, चांदी, तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम, पता नहीं क्या क्या किन किन चीजों का उपयोग करना स्टार्ट कर दिया। तो इंसान जो है मानव के द्वारा कई प्रकार के मिनरल्स का, खनिजों का उपयोग वहां पर किया जा रहा है। खनिजों के महत्व का ज्ञान हो जाने के बाद अलग अलग युग में खनिजों के नाम से जाना गया। जैसे ताम्र युग जब तांबे का उपयोग ज्यादा था, कांस्य युग जब कांसे का उपयोग ज्यादा था, लौह युग जब लोहे का उपयोग ज्यादा था। तांबा जो है वो इंसान के द्वारा उपयोग की गई पहली धातु है, first metal used by human, है ना। तो दुनिया की सबसे पहली धातु आपको तांबा देखने को मिलेगी। इसके बाद फिर आप देखें तांबा और पीतल ऐसा कुछ मिला के उन्हें टिन विन का कॉम्बिनेशन कांसा तैयार कर लिया। लोहा का भी उपयोग किया गया, सोने चांदी का उपयोग आभूषणों में और मोहर बनाने में भी किया गया। तो जिस युग में, जिस टाइम पीरियड में जिस धातु का उपयोग सर्वाधिक था वो टाइम पीरियड उस नाम से जाना गया। तांबे का तो ताम्र युग, कांसे का तो कांस्य युग और लोहे का तो लोह युग, ऐसा नाम यहां दिया गया। आज का युग औद्योगिक सभ्यता का युग कहलाता है। औद्योगिक क्यों? क्योंकि उद्योगों में हम अलग अलग प्रकार की खनिजों का उपयोग करते हैं। इस औद्योगिक सभ्यता के विकास में खनिजों का महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि उद्योगों में खनिज जो है वो आधार है। खनिज आधार है उद्योग स्थापित होने का, उद्योग चलाने का। खनिज संपदा की दृष्टि से भारत काफी संपन्न राष्ट्र है। हमारे यहाँ पर ठीक ठाक मात्रा में खनिजों का उत्पादन होता है। खनिज मतलब हम खनिजों की माइनिंग करते हैं। हमारे यहाँ सभी प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। हमारे यहाँ अनेक खनिज पदार्थ उपलब्ध हैं, किंतु देश में उनका वितरण जो है वो दोषपूर्ण है। उपलब्ध हैं लेकिन कहीं पर कोई पदार्थ ज्यादा, कहीं पर कोई पदार्थ कम, वितरण बहुत अच्छा नहीं है। किसी क्षेत्र में लोहे की अधिकता है तो किसी क्षेत्र में लोहा बिल्कुल नहीं मिलता है। अधिकांश खनिज छोटा नागपुर के पठार जो झारखंड राज्य में, झारखंड बिहार में आपको देखने को मिलेगा, तो वहां पर मतलब आप देखें झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल का जो एरिया आता है वहीं पर एक पठार आएगा छोटा नागपुर, वहीं पर आपको देखने को मिलेंगे लगभग सभी प्रकार के खनिज। जो आवश्यक खनिज है, आधारभूत खनिज है, मूल खनिज है, वही मिलेंगे। फिर तो कहीं चांदी मिल रही, कहीं तांबा मिल रहा है, सब जगह थोड़ा थोड़ा कहीं चूना पत्थर, लेकिन लोहा, कोयला, ये अधिकांश खनिज आपको वहीं देखने को मिलेंगे। उत्तर के मैदानी भागों में खनिजों का अभाव है, चूंकि मैदानी क्षेत्र है, नदी वाला क्षेत्र है, यहाँ पर खनिज आपको ज्यादा देखने को नहीं मिलेंगे। इसके अतिरिक्त हमारे यहाँ कुछ खनिजों, खनिज तो प्रचुर मात्रा में, तो कई खनिजों की बड़ी भारी मात्रा में कमी भी है। कई खनिज आपको यहाँ देखने, जैसे यूरेनियम आप देखें तो बहुत मुश्किल से कहीं कहीं मिलता है। हमारे यहाँ पाए जाने वाले खनिजों को हम अलग अलग वर्गों में बांट देते हैं, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज, है ना। तो धात्विक अधात्विक खनिजों में हमने जैसे बांटा इनको, तो आप देखें धात्विक खनिज क्या है, ये दो प्रकार के हैं धात्विक खनिज। धात्विक खनिज मतलब जिनसे कोई धातु हम बनाते हैं या कोई धातु बनती है वो धात्विक खनिज कहलाते हैं।
अब ये धात्विक खनिज दो प्रकार के बांटे गए हैं, लौह खनिज और अलौह खनिज। लौह खनिज का मतलब क्या है कि जिनमें लोहांश होगा, लोहे का अंश होगा। अब देखो धात्विक अधात्विक का है, जो जिनसे टन्ने टन्ने की आवाज आएगी वो धात्विक, जिनसे आवाज नहीं आएगी वो अधात्विक। अब इसमें धात्विक में लोह अलौह, मतलब जिनमें लोहे का अंश होगा वो लोह, जैसे लोहा, मैग्नीज, बॉक्साइट, ये सब क्या है आपके लौह खनिज है, है ना। यहां पर ये बॉक्साइट नहीं आएगा, है ना, ये बॉक्साइट यहां का पार्ट नहीं होगा, इसको आप वो गलत टाइप हो गया है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, लोहा, मैग्नीज, बॉक्साइट, ये सब क्या है, लौह खनिज है। अलौह खनिज क्या है, जिनमें लोहांश नहीं पाया जाएगा, लोहे का अंश नहीं होगा, जैसे तांबा है ना, जैसे जैसे तांबा, पीतल है ना, तांबा, सोना, ये सब क्या हो जाएंगे, ये अलौह खनिज का पार्ट हो जाएंगे। ये क्या होंगे आपके, अलौह खनिज का पार्ट हो जाएंगे। अधात्विक खनिज क्या है, अधात्विक खनिज जैसे ईंधन खनिज है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, या अन्य अधात्विक खनिज जैसे ग्रेफाइट है ना, ये सारी चीजें क्या है आपकी, ये अधात्विक खनिज जाएंगे, इनसे धातु नहीं बनती है। धात्विक खनिज के दो वर्ग आपने देखे, लौह और अलौह, है ना, लौह और अलौह। लौह खनिज वे सभी प्रकार के खनिज जिनमें लोहा होता है, जैसे लोहा, मैग्नीज। और अधात्विक आप देख पा रहे हैं कि अधात्विक क्या है, जिनमें धात्विक खनिजों में लोहा नहीं होता है, अलौह खनिज कहलाते हैं। उदाहरण तांबा, बॉक्साइट, टिन, ये सब क्या है आपके अधात्विक खनिज कहला जाते हैं। क्लियर बात, ये सब क्या है आपके अधात्विक खनिज कहला जाते हैं। अधात्विक खनिज कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, इनमें जीवाश्म पाया जाता है, जैसे ग्रेफाइट आप देख लें, इसका निर्माण पृथ्वी में दबे प्राणी एवं पादप जीवों से होता है। कोयला और खनिज तेल इस वर्ग में आते हैं। अधात्विक खनिज कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, जैसे अभ्रक, ग्रेफाइट, चूना पत्थर, ये सब क्या है आपके अधात्विक खनिज कहलाते हैं, कार्बनिक प्रवृत्ति, अकार्बनिक प्रवृत्ति के होते हैं। खनिजों की विशेषताएं क्या होंगी, प्रॉपर्टीज ऑफ मिनरल्स क्या है, तो खनिजों में निम्न विशेषताएं होती हैं। खनिज असमान रूप से वितरित होते हैं, अधिक गुणवत्ता वाले खनिज कम गुणवत्ता वाले खनिजों की तुलना में कम मात्रा में मिलते हैं। अधिक गुणवत्ता वाले जो हैं वो कम मिलेंगे और कम गुणवत्ता वाले अधिक मिलेंगे। इस समय देश के साथ, यह समय के साथ क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, मतलब इनकी सीमित है, असीमित नहीं है। अधिकांश खनिज प्रायद्वीपीय भारत में आग्नेय या कायांतरित चट्टानों से संबंधित है, मतलब इन्हीं दो प्रकार की चट्टान संरचना में ये मिलेंगे। उत्तरी भारत का विशाल मैदान जो है वो खनिज रहित पाया जाता है, उसमें आप पठा छोटा नागपुर का भाग छोड़ दें, बाकी उत्तर भारत का जो मैदान है उत्तर प्रदेश वगैरह में वो कैसा है आपका, खनिज रहित है। भारत में खनिजों का वितरण, distribution of minerals in India. Bharat में खनिज, भारत में अधिकांश खनिज प्रायद्वीपीय भारत में धारवाड़ क्षेत्र की चट्टानों में पाए जाते हैं। यदि कोयला गोंडवाना क्षेत्र की चट्टानों से, दामोदर, सोन, महानदी और गोदावरी नदियों से प्राप्त होता है, तो खनिज तेल गुजरात, मुंबई, मुंबई हाई, अरब सागर का अपतटीय क्षेत्र से प्राप्त होता है और कृष्णा, गोदावरी और कावेरी के बेसिन से भी प्राप्त होता है। मोटे तौर पर भारत में खनिज पदार्थ निम्न विस्तृत पट्टियों में केंद्रित होते हैं। कैसी पट्टी? जैसे उत्तर पूर्वी पठार प्रदेश अगर अपन देखें, उत्तर पूर्वी में क्या हो गया, इस प्रदेश में छोटा नागपुर का पठार आ जाएगा, झारखंड के अंदर उड़ीसा का पठार आ जाएगा, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ के कुल क्षेत्र आ जाएंगे।
छोटा नागपुर का पठार खनिजों में सबसे अधिक धनी होता है ना। छोटा नागपुर का जो पठार जो है वो खनिजों में क्या है, सबसे अधिक धनी है। इस कारण से छोटा नागपुर पठार को क्या कहते हैं, रूर प्रदेश कहा जाता है। जर्मनी में एक रूर प्रदेश है जो खनिजों के मामले में सबसे अधिक धनी है और भारत में छोटा नागपुर है, तो इस कारण से इसको क्या कहते हैं, रूर प्रदेश कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में बैलाडिला बैलाडिला की लोहे की खान सबसे प्रसिद्ध है। बैलाडिला आपको याद रखना है कहां पाई जाएगी, छत्तीसगढ़ में। कैसी खान होगी, खुली ओपन माइन है, तो कहां मिलेगी, छत्तीसगढ़ में। इसके अतिरिक्त मैग्नीज, बॉक्साइट, अभ्रक और कोयला भी यहां पर आपको देखने को मिलेगा। इसी कारण क्षेत्र के पास लोहा इस्पात उद्योग भी लगे हैं। जैसे आप देखें छत्तीसगढ़ में लोहा के जैसे सेल वगैरह की जो कंपनियां लगी हैं, है ना, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, वो आपको छत्तीसगढ़ भिलाई विलाई में आपको देखने को मिलेंगी। अब उत्तर पश्चिमी प्रदेश मतलब उत्तर पश्चिमी प्रदेश मतलब क्या हो गया, उत्तर पश्चिम मतलब हमें ये राजस्थान वगैरह का इलाका देखना है, राजस्थान गुजरात का। तो इस प्रदेश में राजस्थान का अरावली और गुजरात का कुछ भाग आता है। यहां आप राजस्थान में देखेंगे तो तांबा खास तौर से प्राप्त होता है, राजस्थान का खेतड़ी इलाका है वहां से। तांबे के अतिरिक्त जस्ता, बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, जिप्सम, ये ये चीजें भी वहां से मिलती हैं। लेकिन तांबा, सोना चांदी भी मिलता है, जस्ता भी मिलता है, सीसा जस्ता भी वहां पर मिलता है, संगमरमर और जिप्सम भी प्राप्त होता है। गुजरात खनिज तेल एवं प्राकृतिक गैस के लिए प्रसिद्ध है, है ना। गुजरात में आप देखें कई सारी ऐसी जगह है जहां पर हमें प्राकृतिक गैस और खनिज तेल मिलता है। गुजरात और राजस्थान से नमक भी मिलता है। नमक आंदोलन के लिए महात्मा गांधी ने दांडी गए थे। आपने देखा है साबरमती से लेकर गुजरात के दांडी तक की यात्रा गांधी जी के द्वारा नमक आंदोलन को लेकर की गई थी। दक्षिण पश्चिमी पठार प्रदेश की अगर बात करें तो दक्षिण पश्चिमी पठार प्रदेश का मतलब क्या होगा, हम यहां वाले पर बात कर रहे हैं, दक्षिण और पश्चिम यहां वाले पर बात कर रहे हैं, मतलब क्या जाएगा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, ये वाले क्षेत्र आएंगे। इस खनिज पट्टी का विस्तार कर्नाटक, गोवा, तमिलनाडु की उच्च भूमि एवं केरल तक है। यहां लौह अयस्क एवं चूने का पत्थर मिलता है। क्या क्या मिलेगा, तो इस बेल्ट में आपको लौह अयस्क और लाइम स्टोन मिलेगा, चूना पत्थर मिलेगा। तमिलनाडु में लिग्नाइट जो नेवेली खदान है वो प्रसिद्ध है, लिग्नाइट टाइप का कोयला भी मिलता है। केरल में थोरियम और मोनोजाइट केवल केरल में मिलता है, ये याद रखेंगे, केरल में थोरियम और मोनोजाइट प्राप्त होता है। गोवा में लौह अयस्क मिलता है। तो ये दो पॉइंट आपको लिग्नाइट का जो नेवेली है वो याद रखना है और केरल में थोरियम और मोनोजाइट के बारे में भी याद रखना है। मध्य क्षेत्र, इस क्षेत्र का विस्तार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और पूर्वी महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ मैग्नीज, बॉक्साइट, कोयला, लोह अयस्क, ग्रेफाइट, चूना पत्थर, संगमरमर सब कुछ पाया जाता है। कुछ मात्रा में अभ्रक भी पाया जाता है। दक्षिण क्षेत्र, इस क्षेत्र में कर्नाटक का पठार, तमिलनाडु की उच्च भूमि शामिल है। यहाँ लोहा, यहाँ सोना, लोह अयस्क, क्रोमाइट, मैग्नीज, लिग्नाइट, कोयला, बॉक्साइट, जिप्सम, डोलोमाइट और इल्मेनाइट, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी कि ये जो, जो, जो भी ये चीजें हैं, है ना, ये खनिज हैं, सोना, लोहे अयस्क, ये सब आपको यहाँ पर दक्षिण क्षेत्र में मिलेंगे। कर्नाटक का पठार और तमिलनाडु बिल्कुल नीचे की तरफ की हम बात कर रहे हैं। हिमाल हिमालयी क्षेत्र, यह पट्टी पूर्व पूर्वी एवं पश्चिमी हिमालय में फैली हुई है। यहाँ पर तांबा, सीसा, जस्ता, कोबाल्ट ये मिलेगा। असम में खनिज तेल मिलता है। असम आप देखें खनिज तेल, यहीं पर सबसे पहले तेल का कुआं भी खोदा गया। कहां पर? असम में। तेल का कुआं कहां खोदा गया? असम में। पहली रिफाइनरी भी असम के डिगबोई में लगाई गई और तेल क्षेत्र माकूम हो जाता है। मेघालय में लिग्नाइट कोयला मिलता है और यहां पर क्या रेट होल माइंस भी है। क्या है मेघालय में? रेट होल माइंस भी है। यहां पर चूहे जैसी खदान है तो उनमें मतलब माइनिंग के लिए रोक लगाई गई है कि माइनिंग आप कर नहीं सकते। लोह अयस्क, तांबा, बॉक्साइट, मैग्नीज, अभ्रक, नमक, ये हमारे प्रमुख खनिज संसाधनों में से एक आते हैं कि आप देखें ये हमारे कुछ मिनरल्स होंगे। लोह अयस्क की बात करें, अगर आप आयरन ओर को देखते हैं तो खनिज पदार्थों में लोहा आधुनिक युग का सबसे महत्वपूर्ण खनिज है। क्यों है? क्योंकि ये औद्योगिक क्षेत्र को आधार प्रदान करता है। क्या करता है? औद्योगिक क्षेत्र को, औद्योगिक क्षेत्र को आधार प्रदान करता है। अब आप कहेंगे कैसे आधार प्रदान करता है? आधार प्रदान करने का मतलब यह है कि अगर लोहा नहीं होगा तो आप इंफ्रा कैसे तैयार करेंगे, लोहा नहीं होगा तो आप हैवी मशीनरी कैसे तैयार करेंगे। तो लोहा आपकी आप, आपको अगर बिल्डिंग्स बनानी है, इंफ्रा बनाना है तब भी लोहा आवश्यक है और बड़ी हैवी मशीनरी बनानी है तब भी लोहा आवश्यक है। किसी भी देश की औद्योगिक उन्नति का आधार ही लोहा होता है। सौभाग्य से हमारे देश में लोहे की अपार भंडार है, हमें कोई चिंता की बात नहीं है, कहीं से ऐसा नहीं है कि हमें कहीं से कुछ मंगाना पड़े, कुछ करना पड़े, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। देश से निकाले जा सकने योग्य हेमेटाइट लोह अयस्क का लगभग कितना 2248.7 करोड़ टन और मैग्नेटाइट लोह अयस्क का 1078.9 करोड़ टन भंडार है। ये क्या है? लोह अयस्क है, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट है ना, लिमोनाइट है ना, ये हमने ये ऐसे क्या है आपके, ये लोह अयस्क के टाइप होते हैं। कार्बन की मात्रा के आधार पर इनको बांटा गया है अलग अलग के हेमेटाइट, मैग्नेटाइट। सबसे अच्छा क्या है आपका? हेमेटाइट है। उच्च श्रेणी के लोह अयस्क के भंडार बहुत सीमित हैं। लोह अयस्क के उत्पादन में भारत विश्व में चौथे नंबर पर है। क्या नंबर है? हमारी रैंकिंग याद रखनी है। और भारत में इसकी खपत भी खूब है, हम पर्याप्त मात्रा में इसका कंजप्शन भी करते हैं। अब लोह अयस्क का वितरण देख लेते हैं क्या है। भारत में लोहा वैसे अनेक राज्यों में पाया जाता है, लेकिन उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और गोवा, ये राज्य आप याद रखेंगे जहां पर लोहा पर्याप्त मात्रा। अब लोहा निकलेगा कैसा? तो लोहा डायरेक्ट नहीं निकलता है, लोहा निकलेगा अयस्क के फॉर्म में। कैसे? अयस्क के रूप में। और इस अयस्क को आप क्या कहते हैं? इस अयस्क को आप कहते हैं लौह अयस्क। ये अयस्क लोहे की मात्रा या कार्बन की मात्रा, लोहे की मात्रा के आधार पर इनको अलग अलग पार्ट में बांटा गया। जैसे हेमेटाइट है ना, हमने बात करी थी यहां पर, आपने देखे होंगे ये है ना, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, ये सब क्या है आपके लौह अयस्क है, उनके टाइप हो जाते हैं। झारखंड, यहां लोहे का विश्वविख्यात क्षेत्र सिंहभूमि जिला है। झारखंड में क्या है? सिंहभूमि जिला लोहे के लिए ज्यादा प्रसिद्ध है। इसमें दो तीन प्रकार के क्षेत्र या खदानें आपको नोआमुंडी, गोवा, पंच पंचराबुरु, बड़ाबुरु, कोल्हन, मनोहरपुर नामक स्थान लोहे के लिए प्रसिद्ध हैं। तो झारखंड में कौन से ऐसे इलाके हैं जो फेमस हैं, तो वो आप इनके नाम याद रखेंगे। सिंहभूमि जिले के अंतर्गत आएंगे। कहां आएंगे? सब सिंहभूमि जिले के अंतर्गत आएंगे। इन खनिजों में उत्तम कोटि का हेमेटाइट लोहा प्राप्त होता है, जिसमें शुद्ध धातु अंश 60 से पैंसठ प्रतिशत तक मिलेगा। हेमेटाइट क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें धातु जो है उसकी मात्रा ज्यादा, लोहांश ज्यादा होता है। कुछ लोहा हजारीबाग निकटवर्ती राज्य बिहार की मानभूमि, शाहबाद जिलों में भी मिलता है, लेकिन सिंहभूमि जिला जो है वो ज्यादा फेमस है। यहाँ की लोहा पट्टी आयरन बेल्ट जो है वो उड़ीसा तक चली गई है, मतलब बिहार, झारखंड, उड़ीसा तक गई है। झारखंड के जमशेदपुर तथा पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर, हीरापुर व कुल्टी के इस्पात कारखाने इन्हीं का नतीजा है, ये, या उन्हें लोहा जो प्राप्त होता है वो इन्हीं खदानों से प्राप्त होता है। उड़ीसा में अगर देखें तो भारत के लोहा उत्पादक राज्यों में उड़ीसा का महत्वपूर्ण स्थान है। महत्वपूर्ण खदानें कहाँ हैं? तो मयूरभंज, क्योंझर, बोनाई, कटक और संबलपुर क्षेत्र में फैली हुई हैं। नाम याद रखेंगे, उड़ीसा में मयूरभंज, क्योंझर, बोनाई, कटक और संबलपुर है। यहाँ की गुरु महासिनी, बादाम पहाड़ व किरीबुरु की खानें प्रसिद्ध हैं। आप खासतौर से ये दो बादाम पहाड़ और ये गुरु महासिनी, इनको आप याद रखेंगे। राउरकेला व जमशेदपुर के लोहा इस्पात के कारखानों को यहीं से लोहा प्राप्त होता है। अब छत्तीसगढ़ की बात करें, छत्तीसगढ़ में भी लोहा अयस्क, छत्तीसगढ़ का लोहे अयस्क उत्पादन में योगदान है। बस्तर, रायपुर, बिलासपुर जिले जो है यहां पर लोहे अयस्क के भंडार आपको मिलेंगे, यहां से लोहे का उत्पादन होता है। बस्तर जिले की बैलाडिला खान विश्व प्रसिद्ध है। दुर्ग जिले की घाट व राजहर्रा की खानें जो है वो आप उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ राज्य के गठन के पूर्व लोहे अयस्क उत्पादन में मध्य प्रदेश अग्रणी था, किंतु वर्तमान में केवल मंडला, ग्वालियर, जबलपुर, बालाघाट जिले में क्या कर रहे हैं आप, लोहे का उत्पादन कर पाते, लोहे अयस्क का उत्पादन कर पाते हैं। तो चार उत्पादक राज्य बड़े कौन से हो गए? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और झारखंड। ये चार प्रमुख फेमस क्षेत्र आपको देखने को मिल जाएंगे जहां पर आप क्या कर रहे हैं, लोहे का उत्पादन अधिक करते हैं।
अब अगला आता है तांबा। तांबा जो है इसको याद रखेंगे, इंसान के द्वारा उपयोग की गई पहली धातु है। क्या है? मनुष्य के द्वारा उपयोग की गई पहली धातु तांबा कहलाती है। भारत में तांबे का भंडार 1511.5 बिलियन टन है, जिसमें 12.5 मिलियन टन धातु उपलब्ध है। इसमें 207.7 मिलियन टन संरक्षित भंडार है और 1303.73 टन अवशेष संसाधन है। राजस्थान में सबसे अधिक तांबा अयस्क होता है, मतलब राजस्थान जो है वो तांबे में अग्रणी है। आप याद रखेंगे कौन सा राज्य अग्रणी है, तो तांबा जो है तांबे में राजस्थान अग्रणी है। उत्पादक राज्य हो जाएंगे तांबा में राजस्थान हो गया। फिर मध्य प्रदेश में आप बालाघाट आप जानते होंगे, है ना, बालाघाट जो है वो मैग्नीज और तांबे के लिए आप प्रसिद्ध है, बालाघाट जिला। झारखंड, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये क्या है? ये पांच राज्य हैं भारत में तांबा उत्पादक राज्य के नाम से जाने गए। अब इनका वितरण क्या है देख लेते हैं क्लिक करके। भारत में तांबा बहुत कम पाया जाता है, मुख्यतः निम्नलिखित क्षेत्रों में। राजस्थान में आप देखें तो राजस्थान का स्थान प्रथम है, यहाँ के अलवर जिला है ना, कौन से जिले में? अलवर जिले का दरीबा कोह और जयपुर का खेतड़ी सिंघाना है ना, ये दो क्षेत्र दरीबा कोह और खेतड़ी सिंघाना। दरीबा कोह है अलवर का और खेतड़ी सिंघाना जयपुर का। इसके अतिरिक्त उदयपुर, भीलवाड़ा, अजमेर, जोधपुर, बीकानेर और बूंदी में भी थोड़ी बहुत तांबा पाया जाता है। मध्य प्रदेश में बालाघाट जो है वो प्रसिद्ध है। बालाघाट के मलाजखंड की खानें ताम, तांबे के लिए प्रसिद्ध है। लगभग छह लाख के प्रमाणित भंडार यहां पर है कि इतना भंडार यहां पर मिल सकता है। फिर झारखंड, तांबे में झारखंड का भी स्थान महत्वपूर्ण है। सिंहभूमि जिला जो है वो, सिंहभूमि जिला तो हर चीज के लिए यहाँ का प्रसिद्ध है, तो याद रखना है आपको, सिंहभूमि जिला सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र है। और जो पट्टी फैली है वो लगभग 128 किलोमीटर लंबी पट्टी। इस पट्टी में राखा, धोबानी, मुसाबानी, सुरदा, केडाडी, घाटशिला तांबे के महत्वपूर्ण खाने हैं। सिंहभूमि जिले के अतिरिक्त हजारीबाग व मानभूम मानभूमि जिलों में भी क्या है आपको तांबा देखने को मिलेगा। तांबे तांबे को आप वहां पर प्राप्त कर सकते हैं। आंध्र प्रदेश पर तेलंगाना, यह भारत का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक राज्य है। यह तांबा, यहां तांबा गुंटूर है ना, ये क्या है? गुंटूर है। गुंटूर, नेल्लोर, कर्नूल, पेनार एवं अनंतपुर जिलों से आपको देखने को या यहां पर ये आपको तांबे का उत्पादन आप देख पाएंगे। अगला आता है बॉक्साइट। परिचय, बॉक्साइट एल्यूमिनियम की कच्ची धातु है, मतलब ये लौह अयस्क नहीं है। स्टार्टिंग में आपने देखा होगा टाइपिंग में स्लाइड में थोड़ा सा लिखा था, शायद उसे धातु वाले में डाल दिया था। तो ये एल्यूमिनियम की कच्ची धातु है। एल्यूमिनियम एक बहुत ही हल्की और बहुउपयोगी है, इसे भविष्य की धातु भी कहते हैं एल्यूमिनियम को, फ्यूचर मेटल कहलाती है। इसलिए यह आज के युग में चमत्कारी धातु वंडर मेटल के नाम से भी जानी जाती है, इसको वंडर मेटल भी कहते हैं। हल्की मजबूत होने के कारण इसका उपयोग एयरलाइंस में भी करते हैं, मतलब एरोप्लेन बनाने में भी करते हैं। इसमें हल्कापन, उच्च विद्युत तथा तापीय चालकता, ताप के विपरीत ताप को विपरीत तथा परावर्तित करने एवं गलने के गुण विद्यमान होते हैं। इसका आजकल अनेक कार्यों में प्रयोग होता है। आपने खाया ना कुकर, सब्जी बनी होगी ना प्रेशर कुकर में, वो भी किसका बना है? एल्यूमिनियम का बना होता है। इसका प्रयोग आजकल मिश्र इस, इसका प्रयोग आजकल मिश्र धातुएं बनाने, वायुयान, जलयान, रेल के डब्बे, बर्तन, फर्नीचर, वैज्ञानिक यंत्र, तापरोधी पदार्थों, रसायनों का रंग रोगन बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। भारत में बॉक्साइट के प्रमुख भंडारण एवं उत्पादक राज्य आप देख पाएंगे कहां कहां है। भंडारण राज्य उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात और उत्पादक है उड़ीसा, गुजरात और झारखंड। मतलब सिर्फ आंध्र प्रदेश बदलेगा और गुजरात झारखंड आएगा, बाकी सब बराबर है। उत्पादक भंडारक कौन कौन से हैं? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात और उत्पादक कौन से? उड़ीसा, गुजरात और झारखंड। उत्पादन तथा वितरण क्या है तो आप देखें इसका कि बॉक्साइट भारत, बॉक्साइट उत्पादन में भारत विश्व में बारहवां स्थान रखता है। कौन सा स्थान रखता है? बारहवां। जबकि भंडारण की स्थिति में कौन सा रखता है? आठवां। 2016-17 में लगभग छब्बीस हजार छह सौ तीस हजार टन बॉक्साइट का उत्पादन किया गया था। इतना बॉक्साइट यहां से उत्पादित किया गया था। भारत में बॉक्साइट के महत्वपूर्ण क्षेत्र बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, तेलंगाना जैसे राज्यों में। अब बात करें मैग्नीज की, तो मैग्नीज में आपको याद रखना है कि मुख्य भंडारण और भंडारक और उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं। तो आप अगर पाएंगे, आप देखेंगे यहां पर ये कौन कौन से भंडारक उत्पादक राज्य हैं। तो भंडारक राज्य में ये क्रम है उड़ीसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, यहां पर स्टोरेज ज्यादा है और प्रोडक्शन, प्रोडक्शन कहां पर ज्यादा है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा में। अब इनका वितरण कैसे हुआ है, वितरण डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है मैग्नीज का? तो मैग्नीज मुख्य रूप से धारवाड़ की चट्टानों में पाया जाता है। कहां पाया जाता है? धारवाड़ की चट्टानों में, जो बिहार, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, राजस्थान राज्यों में फैली हुई हैं। तो यहां पर आपको खास तौर से ये मैग्नीज की खदानें देखने को मिलेंगी इस टाइप की रॉक्स में। अभ्रक, माइका, अभ्रक भारत का बहुत ही महत्वपूर्ण खनिज है। इसका उपयोग अगर आपने देखा हो तो हम क्या विद्युत कुचालक के रूप में जब इलेक्ट्रिसिटी से वायर कनेक्ट करते हैं उस टाइम पर करते हैं। संसार में अभ्रक पैदा करने के मामलों में भारत का स्थान प्रथम है। संसार का तीन चौथाई अभ्रक, संसार का तीन चौथाई अभ्रक भारत से निकाला जाता है। अभ्रक का अनुमानित भंडार आप देख पा रहे हैं छह लाख पैंतीस हजार तीन सौ दो टन है। वितरण कहां कहां है तो हम देखें तीन टाइप हमने देखे हैं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में, बिहार और झारखंड में और राजस्थान में। इन तीन, तीन क्रम हमने बनाए हैं। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना जुड़ा हुआ है, बिहार, झारखंड जुड़े हुए हैं और राजस्थान। ये तीन अलग अलग जगहों पर इनका आपको खदाना देखने को मिलेंगी। उपयुक्त राज्यों, राज्यों के अतिरिक्त आपको अभ्रक उड़ीसा में भी देखने को मिलेगा, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, पश्चिम बंगाल और हरियाणा में भी माइका यानी कि अभ्रक की खदानें और उसके भंडारण देखने को मिलेंगे।
नमक एक ऐसी चीज आ गई है कि बिना इसके अब आप जीवन पूरा नहीं होता। नमक में, खाने में नमक ज्यादा हो जाए तो दिक्कत, कम हो जाए तो दिक्कत। नमक ये एक सामान्य वस्तु है, किंतु हमारी अनिवार्य दैनिक आवश्यकताओं की वस्तु है। इसका अधिकतर प्रयोग भोजन के साथ खाने में किया जाता है। आजकल इसका औद्योगिक महत्व भी बढ़ गया है कई सारी जगह। आजकल तो टूथपेस्ट में भी पूछने लगे हैं कि नमक है कि नहीं है। पूछते हैं कि नहीं पूछते हैं? भारत में नमक प्राप्त करने के साधन कौन कौन से? समुद्र का खारा जल, नमकीन झीलें और नमक की सेलें। ये क्या है? ये नमक प्राप्त करने की प्रमुख जगह है। इस तरीके से नमक के खेत तैयार होते हैं, पानी डाला जाता है इनमें, फिर ये गर्मियों में सूख जाता है तो इसको ऐसे इकट्ठा कर लिया जाता है, बाद में फिर बोरियों में भर के नमक आपको भेज दिया जाता है। समुद्री नमक भारत में अधिकांश नमक समुद्री जल से बनाया जाता है। कुल उत्पादन का 75% नमक जो है वो समुद्री से बनता है। दो प्रकार से, झील से बनता है, समुद्र के पानी से बनता है। अधिकांश हमारे यहाँ समुद्र के पानी से बनाते हैं। समुद्र जल से नमक बनाने का काम पश्चिमी तट पर ज्यादा होता है और पश्चिमी तट में भी गुजरात में सबसे ज्यादा और महाराष्ट्र के समुद्री तटों पर होता है। गुजरात तो अकेले ही 50 परसेंट नमक पैदा कर देता है समुद्री तट के नमक का, है ना। पूर्वी तट पर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश व पश्चिम बंगाल में भी नमक के उत्पादक राज्य हैं, लेकिन अपेक्षाकृत कम। झीलों का नमक कहां है? तो झीलों का नमक आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा। भारत में खारी झीलों से नमक बनाने का काम होता है। सांभर, डीडवाना, पंचभद्रा, लूनक, लून, लूनकरसर झील, ये सब खारे पानी की झील है। तो इनसे अपन क्या करते हैं, इनसे भी नमक बनाया जाता है। इन झीलों के पानी को क्यारियों में सुखोकर नमक तैयार करते हैं। ऐसे आप देख पा रहे हैं, ये सुखा दिया यहां पर, फिर बाद में इकट्ठा कर करके नमक का ढेर लगाते चले जाते हैं। चट्टानी नमक, जिसको आप रॉक सॉल्ट भी कहते हैं, जिसको आप आ, हिंदी भाषा में सेंधा नमक भी कहा जाता है। चट्टानों में नमक हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में मंडी जिले में दांगर और गुमा क्षेत्र में पाया जाता है। इसमें अनेक अशुद्धियां मिली रहती हैं। इसका रंग गहरा बैगनी ऐसा। ये क्या है, इसको रॉक सॉल्ट कहते हैं, सेंधा नमक इसको कहा जाता है। अब संसाधनों के संरक्षण पर बात करें, कंजर्वेशन ऑफ mineral रिसोर्सेस। बहुत इनका दुरुपयोग हो रहा है, गलत तरीके से इनका उपयोग हो रहा है, तो इनका संरक्षण भी आवश्यक है। खनिज वर्तमान औद्योगिक सभ्यता का आधार है। अगर इनको हमने संरक्षित नहीं किया, इनका हमने सतत पोषणीय विकास नहीं किया, तो आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए जो हम कह रहे हैं कि औद्योगिक सभ्यता है, ये खत्म हो जाएगी सब, क्योंकि खनिज बचेंगे ही नहीं तो उद्योग कैसे चलेंगे। आज कोई भी देश इनके बिना अपना विकास नहीं कर सकता, कोई भी देश बिना खनिज के कुछ नहीं कर सकता, इसलिए खनिजों का संरक्षण जरूरी है। सामान्य रूप से भारत सामान्य रूप से भारत खनिज संसाधनों में एक धनी देश है, किंतु खनिज एक ना एक दिन समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि ये सीमित है, असीमित है नहीं। अतः हमें अपने खनिज संसाधनों का बहुत ही विवेकपूर्ण ढंग से उपयोग करने की आवश्यकता है। मतलब उनको प्लान करके उपयोग करना है कि हमारा काम भी चल जाए और आगे आने वाली पीढ़ियों का भी काम चल जाए।
संरक्षण के लिए हम निम्नलिखित उपाय कर सकते हैं। जो खनिज हमारे यहाँ अल्प मात्रा में उपलब्ध हैं, जैसे जस्ता, चांदी, पोटास, गंधक, टंगस्टन, पारा व सीसा, उनका हम उपयोग बहुत कम करें, मितव्ययता तरीके से करें, फालतू ना बर्बाद करें। लोहा, पीतल, इनका उपयोग कैसे करें? चक्रीय संसाधन, जैसे मान लीजिए कि लोहे का सरिया मिला, अब वो इतने इतने छोटे छोटे टुकड़े हो गए, कुछ नहीं कर पा रहा तो उसको गला कर कुछ और तैयार कर दो या उसको दोबारा सरिया। तो रिसाइकिल हमें कुछ धातुओं में करनी, जैसे पीतल के बर्तन जाते हैं तो उनको पिघलाकर पीतल की मूर्तियां बना दो। कहीं मूर्तियां हैं जो काम में नहीं आ रही तो उसको पिघलाकर कुछ टूट गई है मूर्तियां तो उनसे बर्तन तैयार कर लो। तो रिसाइकिल कर कर बार बार प्रयोग करेंगे तो हमें बार बार माइनिंग नहीं करनी पड़ेगी, इसको हम सतत पोषणीय विकास कहेंगे। कुछ समय पूर्व तक भारत में मैग्नीज, क्रोमाइट, अभ्रक, मैग्नेसाइट, इल्मेनाइट, बॉक्साइट आदि खनिजों का ही बड़ी मात्रा में विदेशों को निर्यात हो रहा था। इससे देश को मूल संसाधनों की हानि, देश के मूल जो कीमती संसाधन की हानि हो रही थी और इस पर नियंत्रण रखा जाना भी आवश्यक था। खनिज निकालना एक प्रकार की प्राकृतिक संपदा का अपहरण है। आप जमीन में से खोद कर निकालते हैं तो अपहरण ही है, शोषण कहलाता है। एक बार भूमि से खनिज निकाल लेने पर वह सदा के लिए समाप्त हो जाता है। खनिज संपदा का विवेकपूर्ण उपयोग बहुत आवश्यक है। कोयला व पेट्रोलियम की अगर बात करें तो इनका खनन भी सावधानी से वैज्ञानिक विधियों से किया जाना चाहिए ताकि समय ताकि खनन के समय होने वाली बर्बादी को आप रोक सकें और वो वेस्ट ना जा सके। कोयले का उपयोग केवल उन उद्योगों में किया जाए जहां आवश्यक है, जैसे लोहा इस्पात उद्योग, एल्यूमिनियम उद्योग, इनमें बस करें, बाकी सब जगह ना करें। कोयला व पेट्रोलियम से अनेक उत्पाद प्राप्त होते हैं, अतः इनके स्थान पर जल विद्युत, अन्य अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, इनका उपयोग करें तो कोयला पेट्रोलियम को भी हम लंबे समय तक बचाकर रख सकते हैं। ये हमारे खनिज संसाधन थे। अगले वीडियो में हम बात करेंगे ऊर्जा संसाधन के ऊपर। आप इनको देखिए, अपनी बुक से भी चैप्टर पढ़िए, अपने नोट्स बनाइए। मैग्नेट ब्रेन्स अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ निःशुल्क शिक्षा के लिए जाना जाता है, मतलब आपको यहाँ पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है। सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलते हैं, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। हमारे टॉप कोर्सेज देखें आप, CBSE English medium, Hindi medium, NTSE, Olympiad, CUET, spoken, UP, Bihar board, सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलते हैं, वो भी कहां पर? आ, हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, हमारी जो वेबसाइट है वहां और हमारे जो एप्लीकेशन है वहां, तीनों जगह आपको बिल्कुल निःशुल्क वीडियो आप, आप निःशुल्क वीडियो देखने को मिलते हैं। बुक्स एंड ई बुक्स चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। ये वीडियो आप देख रहे हैं यूट्यूब मैग्नेट ब्रेन्स के Hindi channel magnet brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जमकर शेयर करें। धन्यवाद।